हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों अगर हमको इंग्लिश में किसी को सुझाव देना हो किसी प्रकार का, तो हम कैसे कैसे दे सकते हैं यही हम सीखेंगे। तो दोस्तों आज जो हमारा टॉपिक है वो है GIVING SUGGESTIONS, सुझाव देना। लेकिन दोस्तों इसके पहले कि हम टॉपिक पर आगे बढ़ें, मैं आपको एक बहुत अच्छी जानकारी देना चाहता हूँ। और वो जानकारी ये है दोस्तों कि ये जो वर्ड है सजेशन, जिसको बोलते हैं हम S U double G E S T I O N, इसका जो करेक्ट Pronunciation है, यानी जो इसका सही और शुद्ध उच्चारण है, वो होता है सजेशन। तो दोस्तों ये स नहीं, श नहीं होगा, स होगा, सजेशन। अगर आप इसको डबल चेक करना चाहते हो तो आपके मोबाइल फ़ोन में ऑनलाइन डिक्शनरी होगी कोई ना कोई, उसमें आपको ये वर्ड टाइप करना है और वहाँ पर सुनने का ऑप्शन होता है, उसको जब प्रेस करेंगे, क्लिक करेंगे तो आपको बोल के भी सुनाएगा। और इस प्रकार से आप और भी शब्दों का उच्चारण सीख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, हम आते हैं अपने टॉपिक पर। तो दोस्तों अगर सेंटेंस में फर्स्ट पर्सन हो, फर्स्ट पर्सन कौन होता है दोस्तों? आई और वी, मैं और हम। तो फर्स्ट पर्सन हो सेंटेंस में और तब सुझाव देना हो, जैसे मैं या हम करके सुझाव देना चाहते हैं, तो सुझाव देने के दो तरीके हैं। एक है लेटस या लेट्स, शॉर्ट में बोलते हैं लेट्स, फुल फॉर्म में बोलते हैं लेटस। तो जैसे सुझाव देते हैं लोग अपने, जैसे आप अपने फ्रेंड्स को बोल रहे हैं चलो यार क्रिकेट खेलते हैं, चलो यार थोड़ी मस्ती करते हैं, तो आप बोलेंगे चलो यार मस्ती करते हैं, लेट्स हैव फन। आप सुझाव दे रहे हैं कि चलो मस्ती करते हैं। या लेट्स प्ले क्रिकेट, चलो क्रिकेट खेलते हैं, लेट्स प्ले क्रिकेट, आप सुझाव दे रहे हैं कि यार चलो क्रिकेट खेलते हैं। नहीं तो दोस्तों दूसरा तरीका है शैल आई या शैल वी, इसका इस्तेमाल करके भी सुझाव दिया जा सकता है। जैसे आप कोई पार्टी देने वाले हैं और आप अपने फ्रेंड्स को पूछते हैं कि यार उसको भी इनवाइट कर लूँ क्या, यानी एक तरह का सुझाव है, तो ऐसे बोलेंगे शैल आई इनवाइट हिम, या नहीं अगर एक से ज़्यादा लोग हैं, एक से ज़्यादा लोगों के बाद शैल वी इनवाइट हिम, तो आई या वी में से कोई सा भी इस्तेमाल, इसलिए बीच मैंने अब्लिक खींच दिया, शैल आई या शैल वी इनवाइट हिम या इनवाइट देम। यहाँ हिम की जगह पर देम भी हो सकता है, हर भी हो सकता है, किसी का नाम भी ले सकते हैं, मनीष, राहुल, ये सब भी लिखा जा सकता है, मनीषा, ये सब भी लिखा जा सकता है। तो वो तो सेंटेंस के ऊपर डिपेंड करेगा कि सेंटेंस की क्या रिक्वायरमेंट है, उसके हिसाब से सेंटेंस बनाएंगे, बट तरीका ये है। तो shall I invite him, shall we invite him, ये है दोस्तों जब हमारे सेंटेंस में फर्स्ट पर्सन है। अगर सेंटेंस में फर्स्ट और सेकंड पर्सन दोनों हो तब कैसे कैसे सुझाव दे सकते हैं। तो फर्स्ट और सेकंड पर्सन कौन कौन होंगे दोस्तों? आई, वी और यू, मैं, हम और तुम या तुम सब या आप या आप सब। यू सिंगुलर भी है, प्लूरल भी है। अच्छा देखते हैं तरीके कौन कौन से सुझाव देने के। तो दोस्तों फिर दो तरीके हैं अगर सेंटेंस में second, first and second person दोनों हो तो। एक है Why don't we या Why don't you. हम बोलते हैं ना, अरे यार तुम मार्केट क्यों नहीं चले जाते, अरे यार तुम कसरत क्यों नहीं कर लेते, वो तो Why don't we, या हम अपने लिए बोलते हैं अरे यार हम, अ, मुंबई क्यों नहीं चले चलते, वहीं चल के रहेंगे, वहीं पर फिल्मों में जाके काम करेंगे, हीरो बनेंगे, या कुछ भी बोला जा सकता है। तो Why don't we, जैसे यहाँ एक एग्जाम्पल है, Why don't we meet and discuss it, कोई सुझाव दे रहा है किसी को कि यार हम क्यों ना मिल लें और इस बात को डिस्कस कर लेते हैं। Why don't we meet, हम क्यों ना मिल लें, एंड डिस्कस इट, और इस बात को डिस्कस कर लें। नहीं तो आप यहाँ पर वी की जगह पर यू भी लिख सकते हैं। Why don't you meet me, अब तुम मुझसे मिल क्यों नहीं लेते, एंड डिस्कस it, और इसको डिस्कस क्यों नहीं कर लेते। So why don't we meet and discuss it, या why don't you meet me and discuss it. तो एक तरीका तो ये है why don't we, why don't you. दूसरा तरीका है दोस्तों how about या What about. ये बहुत चलता है एक्चुअली, ये सारे चलते हैं spoken English में बहुत ज़्यादा। वो how about and What about, कि हम पूछते हैं ना दोस्तों से कि एक गिलास जूस पीने के बारे में क्या ख्याल है, या एक कप कॉफ़ी या चाय पीने के बारे में क्या ख्याल है, या आज फिल्म देखने के बारे में क्या विचार है तुम्हारा, क्या ख्याल है, वही है ये वाई, how about या What about. अच्छा दोस्तों, इसको यूज़ कैसे करते हैं ये थोड़ा आपको सीखना पड़ेगा। How about और What about के बाद या तो आप एक नाउन लिख सकते हैं या आप जेरेंड का इस्तेमाल कर सकते हैं, वर्ब प्लस I N G. कैसे? जैसे कोई पूछ रहा है किसी से how about some coffee, थोड़ा थोड़ी सी कॉफ़ी पीने के बारे में क्या ख्याल है, how about some coffee, यहाँ पर कॉफ़ी नाउन है। और नहीं तो आप चाहे तो वर्ब प्लस I N G होता है जेरेंड, वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे What about playing cricket, cricket खेलने के बारे में क्या ख्याल है। तो हमको क्या याद रखना है कि how about या What about के बाद या तो सीधे सीधे नाउन का इस्तेमाल होगा, जैसे What about some juice या how about some juice, यहाँ नाउन है जूस। लेकिन अगर आप क्रिया का इस्तेमाल करेंगे वर्ब का, जैसे क्रिकेट खेलने के बारे में क्या ख्याल है, तो आप बोल सकते हैं how about playing cricket या What about playing cricket. तो इसके बाद या तो नाउन का यूज होगा और अगर वर्ब का यूज करेंगे तो उसमें आईएनजी लगा देंगे। ठीक है दोस्तों, अब हम आते हैं तीसरे रूल पे। तो अब इसमें क्या है, इसमें फर्स्ट, सेकंड और थर्ड पर्सन तीनों ही है। तो अगर तीनों सेंटेंस में हो, फर्स्ट भी सेकंड भी, तीनों का इस्तेमाल करना पड़ जाए, तब कैसे कैसे सुझाव दे सकते हैं, तो वही हम सीखते हैं अभी। First, second and third person suggestions. और ये कौन कौन होते हैं दोस्तों, first, second and third person, I, we, you, he, she, it, they, सारे आ जाएंगे इसमें। तो इसमें जो तरीका है दोस्तों, एक है I propose, एक है I suggest. मैं ऐसा प्रस्ताव रखता हूं, प्रपोज का मतलब है प्रस्ताव रखना, सजेस्ट का मतलब है सुझाव देना। सजेस्ट वर्ब होता है सुझाव देना, और इसी का नाउन है सजेशन, सुझाव। तो वर्ब है सजेस्ट, नाउन है सजेशन। खैर, तो I propose, अब कैसे सेंटेंस बनेगा, मैं प्रस्ताव रखता हूं कि that, I propose that, मैं प्रस्ताव रखता हूं कि you do it, तुम इस काम को कर लो, या तो आप ऐसे बोल सकते हैं I propose that you do it, मैं प्रस्ताव रखता हूं कि तुम इस काम को कर लो। आप चाहें तो यहां यू के बाद शुड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, I propose that you should do it, ऐसे भी बोला जा सकता है, नहीं तो I propose that you do it. उसके बाद दोस्तों I suggest, मैं ऐसा सुझाव देता हूं कि that he should do it, उसको इस काम को कर लेना चाहिए, या I suggest that he do it, मैं सुझाव देता हूं कि वो इस काम को कर ले, कैसे बोल सकते हैं। तो I propose और I suggest के बाद इधर सेकंड पर्सन, थर्ड पर्सन का इस्तेमाल हो जाएगा, जिसके लिए भी आप सुझाव दे रहे हैं। तो दोस्तों ये सुझाव देने के तरीके हैं, अगर आपने इनको ठीक से सीख लिया और यूज़ करना शुरू कर लिया, तो आपके लिए इंग्लिश बोलना थोड़ा सा और भी ज़्यादा आसान हो जाएगा। कई सारी चीज़ें सीखनी पड़ती हैं spoken English के लिए, उनमें से अगर मेन मेन चीज़ों को सीख लिया जाए, जैसे एक उनमें से एक ये भी है, तो इंग्लिश बोलना मुश्किल नहीं है। अच्छा दोस्तों, अब मुझे उम्मीद है कि आपको आज की क्लास से ज़रूर ही फ़ायदा होगा और आपको अगर आज की क्लास अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगले वीडियो में हम फिर एक नई बात सीखेंगे, अच्छी बात सीखेंगे। और अगर कोई ऐसा टॉपिक है जिस पर आप चाहते हैं कि मैं आपको एक वीडियो बना करके दे दूं जिससे कि आपको उस टॉपिक की क्लैरिटी हो जाए, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, मैं एक वीडियो उस पर भी आपको बना करके दे दूँगा। Thank you very much दोस्तों, हम जल्दी मिलते हैं। Bye bye.